हेलो एवरीवन, हम देखते हैं आज फटाफट current affairs का rivision देखते हैं, जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए, जैसे police, R O R O, P T, S S C, कोई भी एग्जाम हो, current affairs का rivision देखते हैं। कुछ क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर लें जरूर। आई जी जी एल की एशिया की सबसे बड़ी अंडर वाटर पाइपलाइन प्रोजेक्ट का संबंध किस नदी से है? आई जी जी एल की एशिया की सबसे बड़ी अंडर वाटर पाइपलाइन प्रोजेक्ट का संबंध किससे है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रह्मपुत्र नदी, ब्रह्मपुत्र नदी से है। पानी के नीचे संचार के लिए सेंसर तकनीक को किस संस्थान द्वारा विकसित किया गया? पानी के नीचे संचार के लिए सेंसर तकनीक को किस संस्थान द्वारा विकसित किया गया? तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, I I T Madras and D R D O. I I T Madras and D R D O द्वारा। माना को पहला भारतीय गांव घोषित किया गया, यह किस राज्य में स्थित है? माणा को पहला भारतीय गांव घोषित किया गया है, ये किस राज्य में है? यह उत्तराखंड में है। माणा कहाँ है? उत्तराखंड में है। संयुक्त राष्ट्र की वैश्विक मातृ मृत्यु, मृत्यु जन्म और नवजात मृत्यु के मामलों की सूची में पहला देश कौन सा है? कह रहे हैं संयुक्त राष्ट्र की वैश्विक मातृ मृत्यु, मृत्यु जन्म और नवजात मृत्यु के मामलों में सूची में पहला देश कौन सा है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? भारत। कौन सा देश है? भारत है। छठा हिंद महासागर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? छठा हिंद महासागर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ढाका में। ढाका में छठा हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। मई 2023 से कितने करोड़ रुपए से अधिक के कारोबार वाले व्यवसायों के लिए नए जीएसटी नियम लागू हुए हैं? मई 2023 से कितने करोड़ रुपए से अधिक के कारोबार वाले व्यवसायों के लिए नए जीएसटी नियम लागू हुए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 100 करोड़ रुपए से अधिक कारोबार वालों के लिए। विश्व बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? विश्व बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अजय बंगा को। किसे नियुक्त किया गया है? अजय बंगा को। जेल में बंद किस देश की तीन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2023 जीता है? जेल में बंद किस देश की तीन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2023 जीता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ईरान। ईरान की तीन महिला पत्रकारों ने प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2023 जीता है। किस भारतीय मूल की अभिनेत्री को बाफ्टा फेलोशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया जा रहा है? किस भारतीय मूल की अभिनेत्री को बाफ्टा फेलोशिप अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? मीरा सयाल को। किन्हें? मीरा सयाल को सम्मानित किया जा रहा है।
स्नूकर विश्व चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? स्नूकर विश्व चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लुका ब्रेसेल। कौन जीते हैं? लुका ब्रेसेल। किस राज्य सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी तैयार करने की घोषणा की है? किस राज्य सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी तैयार करने की घोषणा की है? तो हिमाचल प्रदेश। कौन सा राज्य सरकार? हिमाचल प्रदेश। भारत ने मई 2023 में किस देश के साथ migration and mobility partnership agreement पर हस्ताक्षर किए? भारत ने मई 2023 में किस देश के साथ migration and mobility partnership agreement पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया के साथ। किसके साथ? ऑस्ट्रेलिया के साथ migration and mobility partnership agreement पर हस्ताक्षर भारत किया है। भारतीय मूल के सिख जसवंत सिंह बिरदी किस देश के कोवेंट्री शहर के पहले लॉर्ड मेयर बने? कह रहे हैं भारतीय मूल के सिख सिख जसवंत सिंह बिरदी किस देश के कोवेंट्री शहर के पहले लॉर्ड मेयर बने हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रिटेन के। कहाँ के? ब्रिटेन के। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलिया की यात्रा के दौरान किस शहर में एक नए वाणिज्य दूतावास का निर्माण करने की घोषणा किया है? पीएम मोदी नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलिया की यात्रा के दौरान किस शहर में एक नए वाणिज्य दूतावास का निर्माण करने की घोषणा किए हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रिस्बेन में। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन शहर में। भारत ने पिछले नौ वर्षों के दौरान कोयला उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि प्राप्त की? भारत ने पिछले नौ वर्षों के दौरान कोयला उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि प्राप्त की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी सेवन परसेंट, सैंतालीस प्रतिशत। बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप की मोस्ट इनोवेटिव कंपनीज की सूची में किस एकमात्र भारतीय कंपनी को बीसवां स्थान मिला? कह रहे हैं बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप की मोस्ट इनोवेटिव कंपनीज की सूची में किस एकमात्र भारतीय कंपनी को बीसवां स्थान मिला है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टाटा। कौन सी कंपनी को मिला है? टाटा को मिला है। किसने 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? किसने 2023-24 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर दिनेश। कौन संभाले हैं? आर दिनेश। किस राज्य के समीर पांडे ऑस्ट्रेलिया में मेयर का पद संभालने वाले पहले भारतीय बने? किस राज्य के समीर पांडे ऑस्ट्रेलिया में मेयर का पद संभालने वाले पहले भारतीय बने हैं? तो बिहार के हैं। कहाँ के हैं समीर पांडे? बिहार के। एक्सपोसैट भारत का पहला पोलीमेंट्री मिशन किस संस्था द्वारा बनाया जा रहा है? एक्सपोसैट भारत का पहला पोलीमेंट्री मिशन किस संस्था द्वारा बनाया जा रहा है? तो इसरो द्वारा। किसके द्वारा बनाया जा रहा है? इसरो द्वारा। चीन ने किस देश को हराकर सुदीर रमन कप जीता है? चीन ने किस देश को हराकर सुधीर सुदीरमन कप 2023 जीता है? तो इसका राइट आंसर दक्षिण कोरिया। किसे हरा करके? दक्षिण कोरिया को। किस आईआईटी द्वारा तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया जाएगा? किस आईआईटी द्वारा तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया जाएगा? तो राइट आंसर आईआईटी मद्रास द्वारा। किसके द्वारा? आईआईटी मद्रास की एक अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया जाएगा। कहाँ पर? तंजानिया में। भारत ने किस देश में हो रही अशांतियों से अपने नागरिकों को बचाने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया गया था? यानी भारत अपने देश के नागरिकों को बचाने के लिए किस देश से ऑपरेशन कावेरी को शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूडान। अभी हाल ही में दो देश के बीच विवाद चल रहा है, वहाँ से भारतीयों को यानी इजराइल से भारतीयों को लाने के लिए भारत देश ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? तो उस ऑपरेशन का नाम कमेंट में करके बताएं ज़रूर। विश्व के सबसे अमीर शहरों की सूची 2023 में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? विश्व के सबसे अमीर शहरों की सूची 2023 में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? तो न्यूयॉर्क। कौन सा शहर का है? न्यूयॉर्क सबसे अमीर शहर है। किस देश में मशीन कैंसी 2023 शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया? किस देश में मशीन कैंसी 2023 शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो संयुक्त अरब अमीरात में। कहाँ पे? संयुक्त अरब अमीरात में स्थापित किया गया है, यानी आयोजित किया गया है। विश्व बैंक के लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा? विश्व बैंक के लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अड़तीसवें स्थान पर भारत है। किसमें है? अड़तीसवें स्थान पर। आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार कौन सा राज्य लगातार तीसरे साल बाजार उधारी में सबसे ऊपर रहा है? आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार कौन सा राज्य लगातार तीसरे साल बाजार उधारी में सबसे ऊपर रहा है? तो तमिलनाडु। तमिलनाडु क्या है? बाजार उधारी में सबसे ऊपर है। किसे हाल ही में प्रतिष्ठित गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? किसे हाल ही में प्रतिष्ठित गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एलेसेंड्रा कोरप। क्या हो जाएगा? एलेसेंड्रा कोरप इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे आज के current affairs rivision के क्वेश्चन। वीडियो पसंद आई होगी जरूर तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।